नमस्कार दोस्तों, मैं आपका Manu Bhardwaj Gtfuturetechnology में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो मेरी आज वीडियो रिलेटेड है वो रिलेटेड है autosol metal polish से, जो बहुत ही अच्छी एक Metal polish है और ये ज़्यादातर polish करने के काम आता है, चाहे वो आपका copper है, aluminium है, स्टील है, chrome है, कोई भी ऐसा मेटल है और उस पर आपको रस्ट हटाना है या उसको क्लीन करना है तो ये autosol metal polish का यूज करा जाता है। ये देखिएगा दोस्तों, अब मैं आपको इसका डेमोन्स्ट्रेशन दिखाऊंगा और डेमोन्स्ट्रेशन में सबसे पहले ये आप जो देख रहे हैं ये रस्ट लगी हुई है इस पर, इसके लेग गार्ड पर, और मैं इस जगह से यूज करता हूं और इस जगह यूज करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से रस्ट और जो भी यहां पर पार्टिकल्स डिपॉजिट हैं वो हट जाएंगे इस autosol metal polish से। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए इसको लगाते हैं Metal polish को, autosol कंपनी की जो है। करना कुछ नहीं है, सिंपल एक लेयर चढ़ा देनी है यहां पर, थिन लेयर आप यहां पर चढ़ा देंगे और कोई भी कपड़ा लेंगे इसे और इसको इसे रब करेंगे जब तक कि इसकी सरफेस क्लीन नहीं हो जाती। ये देखिएगा, इसे यहां पर हम क्लीन कर रहे हैं और आप देखिएगा ये जैसे जैसे हम इसे रब कर रहे हैं वैसे वैसे जो इसके ऊपर रस्ट है वो क्लीन होती जा रही है। ये देखिएगा, ये देखिए, बिल्कुल न्यू फिनिश आ जाएगी इसमें, बिल्कुल ऐसा आ जाएगा जैसे आपने अभी न्यू लेग गार्ड इसमें लगवाया है। ये देखिएगा, थोड़ा देर इसे रब करना पड़ेगा आपको। देखिए बिल्कुल ये क्लीन हो गया है। इस तरीके से आप कोई भी रस्ट को हटा सकते हैं किसी भी मेटल से, चाहे वो आपका क्रोमियम है और आपका copper है या कोई भी ऐसा मेटल है। ये इस टाइम आपके सामने जो लेग गार्ड है ये जो है stainless steel का है और मैंने इसको रस्ट प्रूफ बना दिया है।
तो दोस्तों ये था autosol metal polish जो आप यूज कर सकते हैं अपनी पुरानी bike या न्यू bike पे जो भी रस लगा है मेटल पर उसको हटाने के लिए। तो दोस्तों ये थी शॉर्ट वीडियो जो autosol से रिलेटेड थी। अच्छा दोस्तों, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। Okay bye, have a nice day.